Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope मेरे सारे फ्रेंड फैमिली बहुत अच्छे होंगे। और मेरे गले का हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। सुबह सुबह उठ के मैं थोड़ा सा धूप हुआ है तो मैं नहाई हूँ। अभी पता है, आप विश्वास नहीं कीजिएगा, मैं जो एक बार बहुत मुश्किल से चाय पीती थी, अभी मैं तीन बार चाय पी चुकी हूँ क्योंकि मेरे सर में बहुत ज़्यादा वाला पेन हो रहा है। एक्चुअली मैं कल रात से ही मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द है, पूरा बॉडी पेन कर रहा था, जैसे लग रहा था ठंड लग गया है, इस तरीके से मेरा ना पूरा बॉडी पेन कर रहा था और सर में बहुत ही ज़्यादा दर्द था, जबकि ज़्यादा पानी वानी का भी काम मैं नहीं करती हूँ, मैं है ही झाड़ू पोछा बर्तन करने के लिए। और ठंड के टाइम पे भी मैंने मतलब कपड़े धोने का भी टेंशन मुझे उतना नहीं होता है क्योंकि ऑटोमेटिक मशीन है मेरा, तो मैं कपड़े जितने भी होते हैं मैं मशीन में लगा लेती हूँ फ्रेंड। फिर भी इतना ज़्यादा ठंड में आपको क्या ही बताऊँ, कल मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा था अररिया में, परसों से बहुत ज़्यादा वाला ठंड जो है वो आ चुका है। And happy Christmas day family, आप सभी को मेरी तरफ से happy Christmas day. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपने फैमिली के साथ खुश होंगे। सो, माफ़ कीजिएगा, आपको स्टार्टिंग में मैं विश करना भूल गई थी। जिन लोग ने मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो नहीं किया, आप जाइए जल्दी से, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, कमेंट बॉक्स में लिंक होगा, मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कीजिए। अंतरा सिंह ऑफिशियल से मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, youtuber antra से भी है, बट वहाँ पे मैं एक्टिव नहीं रहती हूँ फ्रेंड। तो यहाँ पे मैं सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ। गर्मी ठंडा बरसात कुछ भी होता है मैं सनस्क्रीन ही लगाती हूँ अपने फेस में। तो अभी जैसे घर में थोड़ा बहुत सा ही मेकअप करती हूँ, बहुत ज़्यादा हेवी सा मेकअप करके मैं घर में नहीं रहती हूँ। हल्का सा लिपस्टिक लगाई थी, उसके बाद मैं उसके ऊपर से लिप बाम लगा ली। यहाँ पे कल रात को मैं अंडा पकौड़ा मछली बनाई थी, पता नहीं मुझे कैसे जल गया, रियलाइज़ भी नहीं हुआ। और अभी मैं देख रही हूँ कि दाग लगा हुआ है, उसके बाद दाग मीन्स कि जल गया हुआ है। यहाँ पे मॉर्निंग में ही ना मैं ना कुछ कपड़े जो था ना उनको ना मतलब धोने के लिए रख दी थी मशीन में। बहुत सारे कपड़े हो गए थे, पता नहीं इतना कपड़ा हो कैसे रहा है। और सबसे ज़्यादा कपड़ा ना मेरा ही होता है, हस्बैंड और ईशान का थोड़ा कम ही होता है, लेकिन मेरा ही कपड़ा इतना ज़्यादा हो जाता है ना। तो वो अपने सारे कपड़े को मैंने आज धोया है, उसके बाद हस्बैंड के भी कुछ कपड़े थे उनको भी धोई हूँ। तीन लॉट में मशीन लगाई थी। फिर से रिशांग का जो स्कूल ड्रेस है, वाइट ड्रेस एंड उसका जो डेली वाला ड्रेस है स्कूल का, उसको भी मैं धोई, रिशांग का स्वेटर धोई। तो इस तरीके से मैंने आज बहुत सारे कपड़े धोए हैं। बैक टू बैक कपड़े जो से जैसे सूखेंगे बालकनी में वैसे फिर सुखा के फिर उसको हटा के फिर दोबारा से सारे कपड़े को मैं डालूँगी सूखने के लिए। वैसे तो आ, मतलब बालकन छत भी है हमारे पास कपड़े सुखाने के लिए, बहुत बड़ा छत है ऊपर में, लेकिन छत पे मैं ज़्यादा कपड़े नहीं सुखाने जाती हूँ क्योंकि मुझे ना एक टेंशन सा लगता है छत पे जाना आना, तो मैं बालकनी में ही कपड़े सुखा लेती हूँ।
छत भी बहुत अच्छा सा है। छत है, मैंने, मैं पहले कपड़े सुखाने जाती थी तो आप लोग ने देखा ही था। अभी आ चुकी हूँ रूम का बेड वेड ठीक करने के लिए। मॉर्निंग में मैड आई थी, वो झाड़ू पोछा बर्तन जो है वो करके जा चुकी है। और अभी मेरा काम जो है जैसे बेड वेड ठीक करना, तो पहले मैं नहाई, नहा के मैं पूजा कर ली, क्योंकि नहा के पूजा कर लो तो लगता है कि चलो घर में अब बाकी का जो काम है वो हम कर सकेंगे। तो पहले मैं नहा ली, नहा के मैं पूजा कर ली हूँ। नहीं तो क्या होता है पूजा करने में इतना लेट हो जाता है ना, उसके बाद कुछ भी मन नहीं करता है फ्रेंड करने का। तो इसीलिए पहले मैं नहा के पूजा कर ली हूँ। और आज तो संडे भी है, वैसे भी बिना पूजा किए और बिना सिंदूर लगाए हुए कुछ खा नहीं सकते थे, तो इस वजह से मैं पहले पूजा कर ली हूँ। और यहाँ पे जितने भी ब्लैंकेट है इनको फोल्ड करके रख दूँगी। ठंड के टाइम पे एक्स्ट्रा काम यही सब रहता है कि ब्लैंकेट को फोल्ड करके अच्छे से रखना, वरना पूरा फैला फैला सा बेड लगता है। और जब तक आप अपना बेड ठीक ना कर लो रूम अच्छा नहीं लगता। अगर आपका रूम छोटा ही है तो भी अगर आप बेड वेड थोड़ा ठीक कर लेते हो ना तो आपको आपका रूम जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। जिस तरीके से बेड मैंने ठीक किया, रूम कैसे अच्छा लग रहा है। नीचे मैं मैट डाल देती हूँ जिससे रिशांक जो है अपना खेलते रहता है, अपने एंजॉय करते रहता है। अकेले ही <laughs> क्या कर सकते हैं, बच्चे अकेले ही हैं। मुझे आप लोग बोलते भी हैं दीदी आप सेकंड बेबी कब प्लान करोगे, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि मैं नहीं चाहती हूँ कि सेकंड बेबी हो, बस आप लोग की जब भी आशीर्वाद और दुआ लगे मैं आ, मैं खुद भी रेडी हूँ इस चीज़ के लिए। सो एनीवे यहाँ पे आ, कपड़े देख सकते हैं, फिर से मैं कपड़े डाल रही हूँ अभी। अच्छा, मैंने मतलब फर्स्ट लॉट अपना डाला था, उसके बाद मेरे कुछ हेवी सूट्स थे थ्रेडिंग वर्क वाले, वो मैंने डाला था फिफ्टीन सेकेंड फिफ्टीन मिनट वाला। उसके बाद अब मैं डाल रही हूँ रिशांक के स्कूल ड्रेसेस, जो उसके स्कूल ड्रेसेस है ना जितने भी, वो सब मैं डाल रही हूँ, क्योंकि आज संडे है। हर संडे को मैं रिशांक के स्कूल यूनिफॉर्म जो है एक वाइट वाला है और एक कलरफुल वाला है, तो उनको मैं हर एक संडे को ही वॉश करती हूँ। बीच में मैं बीच में मैं वाइट वाले को धो देती हूँ, क्योंकि वाइट वाले वीक में दो ही दिन है, वेडनेसडे एंड सैटरडे, लेकिन एक दिन ही ये लड़का पहन के आता है ना रिशांक, उसने में इतना गंदा कर देता है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। एक दिन अगर वाइट वाला ड्रेस पहन के जाता है ना, वो नेक्स्ट डे पहनने लायक वो ड्रेस जो है ना वो नहीं रहता है। तो अभी यहाँ पे ये सब कर ली और ये थोड़े बहुत से हैं जो मैं थोड़ी देर बाद वॉश कर दूँगी। तो अलग अलग करती हूँ कि किसी का किसी में कलर जो है वो ना लगे फ्रेंड। तो सोफ़ा वोफ़ा भी ठीक कर लेती हूँ, ये तो मैंने आपको बताई है कि मैं बहुत बार ठीक करती रहती हूँ सोफ़ा। थोड़ा सा भी रिशांक इसके ऊपर आएगा या रिशांक के पापा तो पूरा मैट ये लोग क्या करता है ना, इधर से उधर जो मैट है वो कर देता है। तो उसके बाद ये जो पिल्लो है वो भी कर देता है, तो मैं रग्स बिछा दी हूँ और उसके ऊपर से मैं यहाँ पे सेंटर टेबल जो है वो डाल देती हूँ। थोड़ा बहुत ही मॉर्निंग का ये सब जो काम रहता है ना, जैसे ठीक करना रूम को, रंजना आती है जब झाड़ू लगाती है जो मेरी मैड है, तो वो रग्स जितने भी होता है वो हटा के फिर अच्छे से पूरे घर को क्लीन करती है। तो मेरा उसके जाने के बाद यही काम होता है।
कि मैं चेयर को चेयर जहाँ पे रहता है, जिसका जो जगह है मैं वहाँ पे रख दूँ। आजकल मेरे साथ प्रॉब्लम क्या हो गया है, मेरा इन्वर्टर का कनेक्शन जो है ना फ्यूज़ उड़ गया है, जिसकी वजह से लाइट जब कट जाता है तो मेरा ब्लॉगिंग भी <laughs> बंद हो जाता है। तो आजकल ऐसा प्रॉब्लम हो गया है कि इन्वर्टर का मतलब फ्यूज़ कटा हुआ है, हस्बैंड को टाइम नहीं मिल रहा है कि वो इसको ठीक करवाए। तो मैं उनको बोली हूँ कि ठीक करवा दीजिए, वरना ब्लॉग शूट होते होते क्या होता है कि रुक जाता है। अभी तो वैसे ठंड का मौसम है, पंखे की ज़रूरत नहीं है तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो नहीं होता है। यहाँ पे मेरी शाम को दूध दे देती हूँ पीने के लिए। सुबह में मैंने उसको दूध दिया था, लेकिन फिर से अभी भी मैं उसको दूध दे रही हूँ। घर में रहता है तो मैं उस पर उसको दूध दूध देती रहती हूँ पीने के लिए। अभी मैं यहाँ पे ना परसों मैं मार्केट गई थी थोड़ा बहुत सामान लाने के लिए, तो मैं वहाँ से ड्राई फ्रूट लेके आई थी। मार्केट से उन ड्राई फ्रूट को मैंने डब्बे में नहीं डाला था। तो यहाँ पे जितने भी ड्राई फ्रूट मैंने लाया था, डेट्स हो गया, फिर पिस्ता बादाम हो गया और फिर कुछ नमकीन हो गया, तो उन सबको मैं डब्बे में रख के और मैं फ्रिज में स्टोर करने के लिए रख दूँगी। मिक्सचर तो नहीं रखती हूँ फ्रिज में, वो तो मैं ऊपर ही रखती हूँ, लेकिन जितने भी ड्राई फ्रूट है ना ड्राई फ्रूट है ना, उनको मैं डब्बे में करके फ्रीज में डाल देती हूँ। तो अभी मैं वही करूँगी और अभी मैं थोड़ा सा अपना ब्रेकफास्ट भी जो है वो कर लूँगी। आज सुबह सुबह हस्बैंड जो है वो निकल गए, उनके पा मतलब कि पार्क में कुछ उनका ज़रूरी काम चल रहा है, तो मैं वो आज कुछ भी नहीं खा के गए। सुबह चाय बिस्किट ही उन्होंने खाया है, ब्रेकफास्ट भी उन्होंने नहीं किया क्योंकि उनकी थोड़ी सी एसिडिटी की प्रॉब्लम थी। उन्होंने कहा कि मैं उधर ही कुछ खा लूँगा, तो वही बस ड्राई फ्रूट बिस्किट चाय यही सब खा के गए हैं। तो मैं भी अभी ब्रेकफास्ट में ड्राई फ्रूट खा लेती हूँ, थोड़ा सा नमकीन ले लेती हूँ। इसके बाद देखती हूँ क्या बनाऊँ, है ना। <laughs> रिशांक को मैंने अभी दूध दे दिया है, उसको भी मैंने मॉर्निंग में ड्राई फ्रूट बिस्किट दी थी, खा लिया था वो। और अभी इसके बाद मैं फ्रूट्स देख रही थी कि फ्रूट्स है, लेकिन नारंगी मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा है क्योंकि खट्टा खट्टा सा नारंगी आ रहा है ना, इस वजह से मुझे उतना पसंद नहीं है। यहाँ पे मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया अपना। उसके बाद यहाँ पे मैं आ, ये मैं ट्रॉली देख रही हूँ कि इसमें क्या क्या कपड़े लगे हुए हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि न्यू ईयर में मेरा प्लानिंग है ससुराल जाने का, देखती हूँ जा पाती हूँ कि नहीं जा पाती हूँ फ्रेंड, क्योंकि राहुल जी का उसी टाइम पे उनका ड्यूटी उसी दिन दे दिया है फर्स्ट जनवरी को ही, तो देखते हैं जा पाते हैं कि नहीं जा पाते हैं। अभी मैं खुद भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ, बस माता रानी करे कि हम लोग जा पाए, छुट्टी मिल जाए उनको, क्योंकि मेरा बड़ा मन है जाने का। तो यहाँ पे कुछ कपड़े हैं जो मुझे ससुराल लेके जाने हैं, तो उन सबको मैं थोड़ा थोड़ा सा मतलब यहाँ पे इसमें रख देती हूँ कि जाने के टाइम पे मुझे ढूंढना ना पड़े। अगर जाएंगे तो भी ठीक है, नहीं जाएंगे <laughs> तो भी ठीक है, अगर अभी नहीं भी जाएंगे तो भी दो चार दिन बाद जाएंगे ही न्यू ईयर में। लेकिन अगर न्यू ईयर में जाते हैं तो ज़्यादा शायद अच्छा लगता है ना सबको, वहाँ भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ भी सब लोग हमारा वेट कर रहे हैं कि हम कब आएंगे। सो, रिशांक को भी अपने दादा दादी के पास जाना है, उसको भी बहुत मन है जाने का। तो देखिए कहाँ तक हम जा पाते हैं कि नहीं जा पाते फ्रेंड, अभी कुछ पता नहीं है। सो, यहाँ पे थोड़े बहुत जो कपड़े थे ऊपर में रखे हुए हैं, मैं उनको उसको एक जगह पे रख देती हूँ कि मुझे प्रॉब्लम ना होगी जाने के वक्त। मुझे क्या होगा कि सारा सामान मुझे एक जगह पे ही मिलेगा।
तो यहाँ पे तीन आलू कल बॉईल करके मैं मतलब चार पांच आलू बॉईल किए जिसमें तीन आलू बचा हुआ था, तो उसके मैं सोची कि पकौड़ी बना देती हूँ, टिक्की बना देती हूँ, आलू की टिक्की। उसमें मैंने एक मिर्च फ्राई किया है अपने लिए, रिशांक तो मिर्च खाएंगे नहीं तो मैं सिर्फ अपने लिए की हूँ, हस्बैंड थे नहीं तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सोचा कि चलो थोड़ा बहुत कुछ बना के खा लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो आलू का है ना, आलू का टिक्की जो है ना, मैं इसको फ्राई करूँगी और बेसन में मैंने लपेट लिया आलू को, आलू के टिक्की को। इसे मैंने प्याज डाला है और थोड़ी हल्की हल्की सी मसाले डाल दिए, अजवाइन डाल दिया, आमचूर पाउडर डाल दिया, जिससे बहुत अच्छा एक टेस्ट जो है वो आएगा। यहाँ पे बेसन में लपेट के इस तरीके से मैं इसको बना ले रही हूँ और ये मेरा शॉर्टकट तरीका है <laughs> फ्रेंड्स, ये भी बोल सकते हैं कि शॉर्टकट तरीका है, जब कुछ खाने का मन करता है तो इस तरीके से ही बना लेते हैं। क्योंकि रिशांक को मैंने कुछ हेवी सा नहीं दिया था खाने का, तो मुझे लग रहा था कि कहीं उसको भूख लग रहा होगा और मुझे भी हल्का फुल्का सा कुछ खाने का अच्छा सा मन कर रहा था, तो मैंने कहा चलो इस तरीके से बना लेते हैं, आलू है ही, फटाफट से बन जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आलू के टिक्की में रेडी हो चुके हैं। यहाँ पे मैं प्याज जो है वो कट कर ले रही हूँ। प्याज भी रिशांक तो खाएगा नहीं उतना, ये मैं अपने लिए ही प्याज जो है ना वो काट रही हूँ। और ये जो ब्रेड है ना, इसके रिशांक को मैं किस तरीके से सैंडविच टाइप का बना के इसको दे दूँगी तो वो बहुत इजी से रिशांक खा लेगा, उसको अच्छा भी लगेगा खाने में। और आलू हेवी भी होता है तो बच्चे के लिए, हेल्थ के लिए भी आलू बहुत अच्छा होता है। सो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ब्रेड को सेक लिया है। उसके बाद इस तरीके से मैंने एक टिक्की उसमें डाल दी आलू की और उसके बाद मैं इसमें टमाटर सॉस डाल दूँगी, देख सकते हैं। तो ये टमाटर सॉस नहीं, इस बार मैंने डब्बा वाला नहीं लिया था, ऐसे पैकेट वाला ही लिया था, बड़ा वाला। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने टमाटर सॉस जो था इसको मैंने डाल दी हूँ और ऊपर से एक ब्रेड जो है उसको डाल के और इसको बीच से ऐसे कट कर देंगे। तो ये रिशांक बहुत अच्छे से खा लेगा फ्रेंड और उसको बहुत अच्छा भी लगेगा। और ब्रेड भी है, आलू भी है, तो थोड़ा सा हैवी भी उसको हो जाएगा, तो उसको भूख नहीं लगेगा। और थोड़ी देर के बाद मैं उसको फिर कुछ जो हम लोग लंच बनाएंगे तो लंच उसको दे देंगे। यहाँ पे रिशांक को देख सकते हैं मैंने दिया है, वो अपने खा रहा है। मैं भी बालकनी में धूप में बैठ के खा रही हूँ, क्योंकि जैसे मैंने बताया मुझे ठंड लग गया है, तो मैंने थोड़ा सा धूप में बैठ के ही मैं कुछ भी खा रही हूँ। उसके बाद आ चुकी यहाँ पे थोड़ी बहुत कपड़े सूख गए थे, उनको फोल्ड कर लेती हूँ, ये जगह ठीक कर लेती हूँ। मैं ये सब ना दिन भर <laughs> ठीक ही करती रहती हूँ, कभी कुछ यहाँ से वहाँ चला गया, कभी कुछ यहाँ से वहाँ चला गया, तो मैं ये दिन भर सब ठीक ही करती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड, आज का ब्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट करिएगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो दोस्तों तो चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। Thank you so much for watching my video guys, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिए। And again happy Christmas, merry Christmas, thank you so much.